अगर आज का वीडियो आपको पसंद आता है तो प्लीज लाइक किजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भीजिए और इसके पास बैल आइकन बना हुआ है उसे प्रेस किजिए टाकि मेरा हार आने वाला वीडियो आपके पास सब के पहले पहुंचा है हेलो फ्रेंज आज मैं आपके साथ बहुत ही आसान टी टाइम स्नैक की रेसेपी शेयर कर रही हूं यह साउट हिंडियन रेसिपी यह इसे खिरई वड़ाई कहते हैं ऐसे तो वड़ाज आपने कई तरह के खाया होंगे लेकिन यह खिरई वड़ाई की रेसिपी बहुत मास्त ह हधी मैं उरद की डाल लिए इसको घो दिया ए तिन गषनि के लिए तो इसे चाएब दो दिया था ग्यू दूली हुआ ओड़ाज यह घू रिँ पर द peanuts रिआ्वाज का में गट्रावर ? ये भी एक कटोरी है, दोनों एक ही कटोरी है, आप कोई भी मेजरमेंट ले सकते हैं, एक ही कप ले सकते हैं, चाहे कोई भी छोटी बड़ी कटोरी ले सकते हैं, मैंने छोटी कटोरी लिए और इसे हम ग्राइंडर जार में अलग-अलग पिसेंगे, चलनी में चान लिया है, मै देखे, यह क्रेश कर लिया है, मैंने, ज्यादा बारिक पेश नहीं बनाया है, आप दाने देख सकते हैं, इसमें दाने दिख रहे हैं, उड़त की डाल के, इसको कोषली ग्राइंड करना है, तभी वड़े अच्छे बनेंगे, और यह चने की डाल है, इसको भी मैंने कोषली ग्राइंड कर लिया है, इसमें भी आपको दाने दिख रहे हैं, मोटा मोटा क्रेश कर रहा है, ज्यादा बारिक पेश नहीं मनाया है, तो इन दोनों दालों को, यह देखे, आपको दाने भी दिख रहे हैं थोड़े, तभी टेस्ट अच्छा आएगा, क्रंची टेस्ट तो दोनों दालों को मैंने इस तरह से मिक्स कर दिया है, और इसको थोड़ा सा हाथ से मिला लेंगे दोनों दालों को, और यह मैं डाल रही हूं, प्याज एक बारिक प्याज की कटिंग है, एक दम बारिक प्याज की कटिंग है, और अद्रक है, और हरी मर्चाई, उनको भी बारिक बारिक कटिंग कर लिए, और ये कड़ी पत्ता है, मैं आपको दिखा रही है, और ये हरा धनिया है, इनको भी थोड़ी कटिंग कर लिए, और ये सौंफ और जीरे का बारिक पाउडर बना दिया, मैंने ग्राइंडर जार में, थोड़ा सा मोटा है, तो इसमें आप पा बालक के साथ बहुत अच्छी रेसिपी बनेगी, लेकिन मेरे बास अभी पालक था नहीं। तो ये सारी चीजें हम मिक्स कर लेते हैं, ये प्याज, हरी मिर्च और अद्रक डाल दिया मैंने, और इनी के साथ मैं, ये धनिया और कड़ी पता भी डाल दिया मैंने, कटिंग करके छुट छुटी और ये साथ और जीरे का पाउडर डाल दिया है, हलका सा क्रैश करा है मैंने, अब ये जो डाल का मिक्सर है, दोनों को मिक्स कर देंगे, अच्छा सा हाथ से ही करेंगे, तो अच्छा टेक्सर हो जाएगा, अब ये मिक्सिंग बॉल में, अच्छी तरह से मिक्स करके, ये देखिए, टेक्च्चर आपको दिखा रही हो, इस तरह का हो जाएगा, अब इसके अंदर, जो प्लेट में हमने सारे प्याज वगरे मिक्स कर रहे थे, ये सब्सब्दियां डाल देंगे, इसमें पालक कटेक्स बहुत अच्छा आता है, पालक ठाने मेरे पास, आप पालक भी डाल सकते हैं, छोट-छोटी कटिंग करके थोड़ा सा, अब इसके अंदर मैं ये हिंग डाल रही हूँ, इसका फ्लेवर अच्छा आएगा, थोड़ी सी डाल रही हूँ, दो पिंच के करेब, और ये नमक डाल रही हूँ, और इसमें थोड़ी सी लाल में डालूँगी मैं, लेकिन हल्दी नहीं डाल रही हूँ, और इन सब को हम मिक्स कर लेंगे, देखे पाने बिलकूर भी नहीं डाला था मैंने, डालों मैं पीछते वकत भी नहीं डाला था, ये बहुत क्रंची बनेंगे, इनको पतला पतला हम शेप में करेंगे बाद में, आपको दिखाऊंगी, तो ये टेक्स्टिर हो गया अब ही, और ये प्लास्टिक की शीट है मेरे पास, आप कोई भी शीट इस तरह से ले सकते हैं, और एक बॉल में मैंने पानी ले लिया है, ताकि वो चिपके नहीं हाथ में, जो मिक्सर लेंगे, वड़ा बना के लिए, तो वो चिपके नहीं, इस तरह से पानी लगा लिया, और आप लगा सकते हैं, इस तरह से फ्लैट कर लेंगे, थोड़ा सा प्रैस कर लेंगे, और एक शेप दे देंगे, गोल सी, प्रैस कर दिया, हल्का सा प्रैस करना है, नहीं तो तूट जाते हैं फिर ये, ये देखिए, शीट पे मैंने डाल दिया है, बड़ाई का मेक्चर, फ्लैट करके, और आप शीट के उबर फिर मैंने एक और शीट इसी तरह से फॉल्ड कर दिया, ताकि चिपके नहीं, और ये कटोरी से देखिए, आपको एक और ट्रिक बढ़ाती हूँ, कटोरी से इस तर से फ्लैट कर लेंगे, अगर आप हाथ से नहीं करते हैं, तो इसके पर मिक्चर रखे अंदर, और कटोरी से फ्लैट कर लीजे, तो इजीली हो जाएगा, जो नई कुकिंग शीक रहे हैं, उनके लिए मैं अच्छी ट्रिक पता रही हूँ ये, और इसको अगर शेप ज्याद ये देखिए कितना अच्छा शेप आ गया, अब ये जो पानी का बहल है, उसमें से एक थोड़ा सा उंगली में लगा के और बीच में इस तरह से होल बना देंगे, इस तरह से छेद बना के और उसको थोड़ा सा बढा करके, ताकि ये अच्छी तरह से फ्राय हो जाएगा, अंदर से भी और बहार की तरफ से, आउटर वाल से और इनर वाल से, ये तेल गरम होने रख दिया है कड़ाई में, चेक कर लेते हैं, गरम हुआ को नहीं, ये देखिए अच्छा सा हो गया है करम, गैस मेडियम कर दिये मैंने, पहले तेज करके गरम कर लिया था, फिर मेडि अच्छा हो गया है, अब हम शीट पर जो वड़ा बनाया था, उससे डालेंगे, तो ये देखिए, ये एक इस पर चुला ले लिया है मैंने, इसके उपर शीट का वड़ा इस तरह से ले लेंगे, और इसको धीर से, कड़ाई में इस तरह से उल्टा कर लेंगे, देखिए कितना आसानी से चला गया, इतना इजीली चला गया, कि जो नई कोकिंग सीखते हैं, उनको भी आ जाएगा, फिर आपको एक और दिखा रहे हो, इस पर चुला पर इस तरह से ले सकते हैं, और शीट से लेके, इसको इस लो के बीच में करना है, एकदम लो नहीं करना है, और इसको जब तक ये क्रिश्पी होता है, नेचे से लाइट ब्राउन हो जाता है, तभी हम इसको उल्टा करेंगे, नई तो तूट जाते हैं, बड़े, और ये बहुत ही अच्छा टी टाइम स्नैक है, इसे आप बच्चो ये रेसेपी मुझे बहुत अच्छी लगी थी, इसलिए मैं आपके साथ सेहर करते हूं, और इसका टेस्ट तो बहुत ही मास आएगा, देखिए कितने अच्छे खिराई वड़ाई बनने हैं, बहुत ही क्रिस्पी हैं, क्रंची हैं, और इसे आप, देखिए दूसरा बैच बहुत ही डाल दिया है, एक बैच निकाल लिया है, और इसे भी बार-बार पलट देंगे, मेडियम तू लो के बीच में रखेंगे, तो फिर क्रिस्पी होंगे, नहीं तो फिर सॉफ्ट हो जाएंगे, फिर सॉफ्ट अच्छे नहीं लगेंगे, और इनको एर टाइट कंजे अच्छे लगे हो तो प्लीज लाइक शेयर और नए हैं मेरे चैनल पे तो सब्सक्राइब कीजिए, थैंक्स फॉर वाचिंग, बाइ फ्रेंड्स